अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स आज के लेक्चर में हम convolution theorem की एग्जांपल्स को डिस्कस करेंगे। इससे पिछले लेक्चर में हमने convolution theorem पढ़ा था और उसका प्रूफ जो है वो हमने डिटेल के साथ किया था। तो आज वाला जो लेक्चर है हमारा वो पिछले पिछले लेक्चर से ही लिंक्ड है। तो अगर आप लोगों ने convolution theorem के बारे में पहले आप लोग उसका सारा कॉन्सेप्ट लें तो उसके लिए आप जो मेरी प्रीवियस मेरा प्रीवियस लेक्चर है, प्रीवियस वीडियो जो मैंने अपलोड की हुई है, तो आप लोग काइंडली उस वीडियो को एक दफ़ा वॉच कर लें पहले। उसके बाद अगर आप इस इन एग्जांपल्स की तरफ आएंगी तो इनको आपकी ज़्यादा समझ आएगी। तो जो प्रीवियस लेक्चर वीडियो का लिंक है वो मैं इंशाल्लाह डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो आप सब स्टूडेंट जो हैं वो पहले प्रीवियस लेक्चर को देखें, convolution theorem क्या होता है और उसके बारे में उसका प्रूफ जो है उसको देखें, और उसके बाद हम इन क्वेश्चन की तरफ आएंगे तो आपको इनकी ज़्यादा समझ आएगी। तो इधर स्टूडेंट्स ये मैंने टू क्वेश्चन लिखे हुए हैं, इसको हमने convolution theorem को अप्लाई करके इनकी inverse Laplace transform फाइंड करनी है। तो चलें चलते हैं इनके सोल्यूशन की तरफ। स्टूडेंट इसका सोल्यूशन हम स्टार्ट करते हैं। इसमें जो मैंने पहले फर्स्ट एग्जांपल लिखी है, फर्स्ट एग्जांपल में हमारे पास ये है। अब इसमें आप देखें कि ये टू फंक्शंस की प्रोडक्ट है। अगर आप इसमें मैं इसको थोड़ा सा मज़ीद सिंप्लीफाई करके लिखूं तो हमें ये क्लियर पता चल रहा है कि आपकी जो इधर inverse Laplace transform है ये टू फंक्शंस की प्रोडक्ट है, और वो टू फंक्शंस हमारे पास ये हैं। ठीक है, ऐसे आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, one over s plus one s square plus one है ना, आप इसको ऐसे लिख सकते हैं one over s plus one into one over s square plus one. तो सबसे पहला काम आपने क्या कर लेना है कि इसका मीनिंग ये हुआ कि ये हमारे पास एफ बार ऑफ एस है, ये हमारे पास जी बार ऑफ एस है। ठीक है, ये जो फर्स्ट वाली एंट्री है इसको हम एफ बार ऑफ एस कहेंगे, जो सेकंड एंट्री है इसको हम इस सेकंड एंट्री को हम कह देंगे जी बार ऑफ एस, और जो फर्स्ट वाली एंट्री है इसको हम कह देंगे एफ बार ऑफ एस। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये हमारे पास टू फंक्शंस की प्रोडक्ट आ गई Laplace इनवर्स में। तो इधर हम convolution theorem जो है उसको अप्लाई कर सकते हैं इजीली। तो इसमें अब आप देखें इसके लिए पहले तो ये जो दो हमारे पास फंक्शन की प्रोडक्ट है इन दोनों की आप सेपरेट पहले Laplace इनवर्स फाइंड कर लें। तो ये one over s plus one की Laplace inverse e minus t है, और one over s square plus one की inverse Laplace transform वो हमारे पास साइन ऑफ टी आती है। तो अब आप इनके जो प्रोडक्ट है इसके ऊपर जब हम inverse Laplace अप्लाई करेंगे तो ये कुछ इस तरह से आ जाएगा, Laplace inverse of One over s plus one into s square plus one. तो ये मैंने स्टूडेंट्स जब Convolution का प्रूव किया था उस वीडियो में भी मैंने ये बात बताई थी कि जो दो वेक्टर, दो फंक्शंस हमारे इधर प्रोडक्ट मल्टीप्लाई हो रहे हैं Laplace इनवर्स में, आपने इनकी Laplace इनवर्स फाइंड करनी है और इनके जो आंसर्स आएंगे उन दोनों के दरमियान हमारा Convolution रिलेशन एग्जिस्ट करेगा। मींस के अब one over s plus one की Laplace transform e minus t है, तो ये ई माइनस टी Convolution, ये सेकंड वाला जो one over s square plus one है इसकी Laplace इनवर्स साइन टी आती है, तो ये e minus t into sine of t आ जाएगा। ठीक है स्टूडेंट्स, अब फर्दर हमने कुछ भी नहीं करना, जस्ट जो Convolution का जो मेथड है या Convolution का जो फार्मूला था हमने वो भी प्रीवियस वीडियो में पढ़ा हुआ, मैं उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दूंगा, उसको भी काइंडली देखिएगा पहले। तो जब तक आप उन प्रीवियस दोनों वीडियोस को नहीं देख लेते तो इस वाले लेक्चर की जो है आप लोगों को इतनी समझ नहीं आएगी। तो इसीलिए आप लोग पहले कोशिश कीजिएगा कि प्रीवियस दोनों वीडियोस को देख के उसके बाद आप इस वीडियो की तरफ आएंगे तो फिर ज़्यादा समझ आएगी। तो e minus t sine of t है। तो अब पिछली वीडियो में हम देख चुके हैं कि जो Convolution की जो प्रॉपर्टी है ये कॉमटेटिव होती है, मींस कि इसके ऊपर कॉमटेटिव लॉ आपका होल्ड करता है। तो स्टूडेंट्स अगर आप इसको ऐसे भी करना चाहें, इसी तरह से भी अगर आप इसके ऊपर वो Convolution का फार्मूला अप्लाई करें तो ये ऐसे भी सॉल्व हो जाएगा, लेकिन ऐसे ये थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो जाएगा। मैं ये चाह रहा हूँ, मैं चाह रहा हूँ कि ये साइन टी हमारा पहले हो, मीन्स कि ये Convolution की प्रॉपर्टी कॉमन कॉमटेटिव है ना, तो इसका मीनिंग ये है कि e minus t asterisk sine t ये आपका इक्वल होगा sine t asterisk e minus t. ठीक है, तो अब आप इस इसके अकॉर्डिंग भी Convolution का फार्मूला लगा सकते हैं और इसके अकॉर्डिंग भी, लेकिन मैं इसके अकॉर्डिंग Convolution का फार्मूला लगाऊंगा। उसकी रीज़न क्या है वो भी मैं अभी बताता हूँ आपको। तो इसके अकॉर्डिंग अगर आप Convolution का फार्मूला लगाएंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा ज़ीरो टू टी। इसमें जो फर्स्ट फंक्शन है इसमें आपने टी की जगह पे you replace कर देना है, जो सेकंड फंक्शन है उसमें आपने टी की जगह पे इसमें यू जो है टी की जगह पे टी माइनस यू को रिप्लेस कर देना है और ये इंटीग्रल हमारा with respect to d u आ जाएगा। स्टूडेंट्स अगर आप यही फार्मूला इसके अकॉर्डिंग लगाते हैं ना तो ये गलत नहीं होगा, ऐसे इसके साथ लगाने से भी आंसर हमारा सही आएगा। लेकिन इशू क्या होगा, जब आप फर्स्ट में इसमें you replace कर देंगे तो ये ई माइनस यू आ जाएगा और इसकी जगह पे टी माइनस यू रिप्लेस करेंगे तो साइन टी माइनस यू, तो उसमें आपको थोड़ी सी कैलकुलेशन जो है वो ज़्यादा करनी पड़ेगी। ठीक है, अगर आप इसमें इसके अकॉर्डिंग इसको करते हैं तो ये ऐसे भी सही है, लेकिन ऐसे आप लोगों को थोड़ी सी कैलकुलेशन ज़्यादा करनी पड़ेगी, बस ये डिफरेंस है। बाकी अगर आप इसको ही इसके अकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो आप इसके अकॉर्डिंग भी कर सकते हैं, दोनों में कोई इशू नहीं है, दोनों का आंसर हमारा सेम ही आएगा। ठीक है, तो अब आप इधर इसको मैं ई माइनस टी जो है इसको मैं सेपरेट कर लेता हूँ, ये माइनस टी और प्लस यू हो जाएगा। तो ई माइनस टी जो है वो क्योंकि ये इंटेग्रल हमारा विद रिस्पेक्ट टू यू है तो उसके लिए ई माइनस टी जो है ये कांस्टेंट टर्म कंसीडर की जाएगी, तो इसीलिए मैंने इसको इंटेग्रल साइन से बाहर ले लिया। तो ये e minus t zero to t, ये बाकी जो इसकी वैल्यू है हमारे पास वो रह जाएगी e power u into sine of u and d u. ठीक है, अब स्टूडेंट्स इसके ऊपर हमने इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स अप्लाई करना है। इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स अप्लाई करके तो इसको हम इजीली इसका आंसर जो है वो फाइंड कर सकते हैं। तो इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स उम्मीद है कि आप सबको आती है, तो मैं इंटीग्रेशन बाय पार्ट जस्ट इसके ऊपर डायरेक्ट अप्लाई कर रहा हूँ। इसका जो हमारा आंसर आया था मैं जस्ट वो लिख रहा हूँ। ये इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स अप्लाई करने के बाद इसका आंसर जो है वो कुछ इस फॉर्म में आ जाएगा, sine of u minus cos of u over two. Students ये इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स जस्ट मैंने अप्लाई किया, इसमें आपने first function as it as it is ले लिया, सेकंड की इंटीग्रेशन कर ली, फिर second function as it is ले लिया, फर्स्ट की इंटीग्रेशन कर ली। इस इस तरह से आप इसका फार्मूला जो है वो इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स अप्लाई करेंगे तो फाइनली आपके पास ये कुछ इस टाइप का आंसर आ जाएगा। उसके बाद आप ये ज़ीरो टू टी जो इसकी लिमिट है वो इसकी जगह पे अप्लाई कर दें। तो ज़ीरो टू टी जब हम लिमिट अप्लाई करेंगे तो लिमिट अप्लाई करने के बाद ये यू की जगह पे हमने ये वाली लिमिट अप्लाई करनी है। तो जब आप टी लिमिट इसकी जगह पे अप्लाई करेंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा e power t into sine t minus cos t over two minus, जब आप लोअर लिमिट अप्लाई करेंगे तो साइन ज़ीरो पे ज़ीरो होता है और कॉस ज़ीरो पे वन होता है ये, तो ये आपके पास आ जाएगा ई पावर ज़ीरो पे वन हो जाएगा, ये माइनस वन ओवर टू आएगा और ये एक माइनस हमारा ये फार्मूला वाला मौजूद है और एक माइनस इधर से आ जाएगा, तो ये दोनों मल्टीप्लाई होकर इधर प्लस वन ओवर टू आ जाएंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, अब आप इसमें मज़ीद जो है वो ये ई माइनस टी जो है बाहर वाला इसको आप अंदर मल्टीप्लाई कर दें और इसका थोड़ा सा एलसीएम लेके लिख लें, तो ये हमारे पास ये ई जो बाहर वाला इधर मल्टीप्लाई होगा इसके साथ तो ये कैंसिल आउट होगा, मीन्स ख़त्म हो जाएगा और बाकी जो हमारे पास रह जाएगा sine of t minus cos of t और ये वन के साथ भी मल्टीप्लाई होगा plus e power minus t over two. ये स्टूडेंट इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है, होपफुली इस एग्जांपल की आप लोगों को समझ आ गई होगी।
तो स्टूडेंट्स अब हम आते हैं अपनी सेकंड एग्जांपल की तरफ। इसकी जो सेकंड एग्जांपल है उसमें अगर आप देखें तो ये one over s square into s plus one whole square है, ठीक है। इसमें भी टू फंक्शंस के प्रोडक्ट हैं, तो इसको हम इस प्रोडक्ट को ऐसे भी लिख सकते हैं one over s square into one over s plus one whole square. तो अब स्टूडेंट्स इसमें हम पहले क्या करेंगे, दोनों फंक्शन के अलग अलग inverse Laplace फाइंड करेंगे। वन ओवर एस स्क्वायर की inverse Laplace टी है, one over s plus one whole square की Laplace transform t into e power minus t है। तो अब आप इस प्रोडक्ट के ऊपर inverse Laplace अप्लाई करें तो ये आ जाएगा one over s square into s plus one whole square. तो इसमें जो फर्स्ट फंक्शन की Laplace आई थी वो हमारे पास टी है और स्टेरिक सेकंड फंक्शन की Laplace जो है वो t into e power minus t है, ठीक है। तो ये मैंने इधर Convolution theorem अप्लाई कर दी है। अब ये Convolution theorem अप्लाई करने के बाद जो फर्स्ट फंक्शन की inverse Laplace और सेकंड फंक्शन की inverse Laplace के दरमियान Convolution का जो रिलेशन है वो एग्जिस्ट करता है, ठीक है। तो ये हम t asterisk t into e power minus t, students आपने इसको मल्टीप्लाई नहीं कर देना, ये साइन मल्टीप्लाई का नहीं है, ये स्टेरिक का साइन जो है वो इधर हमारा Convolution को डिनोट कर रहा है। तो आपने इधर ये नहीं कर देना कि टी को इसके साथ मल्टीप्लाई कर दें टी स्क्वायर, वो रॉन्ग हो जाएगा। तो हम ये क्योंकि टी स्टेरिक है, आपने ये दोनों फंक्शन को सेपरेट ही रखना है। तो इसमें भी मैं जो कॉमोडेटिव प्रॉपर्टी है उसको यूज़ करूँगा, क्योंकि मैं इस क्वेश्चन में नहीं चाहता कि मैं फर्स्ट वाली वैल्यू की जगह पे सिंपल you replace करूँ और इसमें टी माइनस you replace, क्योंकि टी माइनस you second में अगर आप रिप्लेस करेंगे तो ये क्वेश्चन हमारा काफ़ी लेंथी हो जाएगा। तो इसीलिए मैं इस पर भी Convolution जो कॉमोटेटिव प्रॉपर्टी है Convolution की आ, मैंने वो अप्लाई की। तो ये t asterisk t into e minus t को हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, t into e minus t into t. तो अब आप स्टूडेंट्स Convolution का जो फॉर्मूला है वो अप्लाई कर दें। ये ज़ीरो टू टी Convolution में हम क्या करते हैं, जो फर्स्ट वाली वैल्यू होती है उसमें टी की जगह पे आपने सिंपल you replace करना है और जो सेकंड वाली वैल्यू है, जो सेकंड फंक्शन है उसमें आपने टी की जगह पे टी माइनस यू रिप्लेस करना है, इंटू डी यू आ जाएगा। तो इसके बाद आप इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लें, यू को अंदर मल्टीप्लाई करें, ये हमारे पास आ जाएगा zero to t e power minus u into ये ये मल्टीप्लाई होके आगे ये u t minus u square into d u आ जाएगा। तो इसके बाद स्टूडेंट्स आप लोग इस पर भी ये बिल्कुल इसी फॉर्म में ही आप इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स का जो फार्मूला है उसको अप्लाई कर दें। तो इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स में हमने इस फंक्शन को हमने फर्स्ट कह दिया और इसको हमने सेकंड कह दिया। तो इधर आप ये इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स अप्लाई करें तो फर्स्ट फंक्शन हमारा ये एज इट इज़ आ जाएगा u t minus u square, ये फर्स्ट एज इट इज़, और ई माइनस यू की इंटीग्रेशन क्या आ जाएगी, e minus u over minus one.
और इसी तरह से माइनस ये इसकी होल इंटीग्रेशन आएगी, ठीक है स्टूडेंट्स। लेकिन मैं इसका जस्ट इधर डायरेक्ट जो है वो आंसर ही लिख रहा हूँ, आप लोग इसकी इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स जो है उसको आप लोग खुद देख लीजिएगा, क्योंकि ये बड़ी सिंपल सी है, इसमें कोई इतना डिफ़िकल्ट काम नहीं है, तो इसीलिए इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स जो है उसको आप लोग खुद देखिएगा, ठीक है। तो जब आप इसके ऊपर इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स अप्लाई करेंगे तो फाइनल आपका आंसर जो है वो कुछ इस फॉर्म में आ जाएगा। इसके बाद हम इसके ऊपर ये ज़ीरो टू टी लिमिट जो है वो अप्लाई करेंगे। तो इधर जब आप पहले यू की जगह पे अपर लिमिट अप्लाई करेंगे, जब हमने यू की जगह पे अपर लिमिट अप्लाई की तो ये टी यू की जगह पे टी पुट करना है, तो एक टी ये है और एक ऑलरेडी टी मौजूद है, तो ये टी स्क्वेयर हो जाएगा, माइनस ये यू की जगह पे पुट करेंगे तो टी स्क्वेयर हो गया, और इंटू इधर ये वाला आ जाएगा minus e power minus t, minus इधर भी आप ऐसे करेंगे, टी की यू की जगह पे टी पुट करना है हमने, ये आ जाएगा t minus two t into e power minus t, और इसमें भी हम पुट कर देंगे तो ये two e power minus t आ जाएगा। जब लोअर लिमिट यू की जगह पे ज़ीरो पुट करना है तो यू की जगह पे इधर ज़ीरो पुट करेंगे तो ये सारी वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी। चलिए इसको पुट करके देख लेते हैं, माइनस, अब आप ये वाली फर्स्ट वैल्यू तो ज़ीरो होगी क्योंकि ये सारा ज़ीरो हो जाएगा। इसी तरह से ये जो सेकंड वाली वैल्यू है हमारे पास, इसमें आप यू की जगह पे ज़ीरो पुट करेंगे तो ये ई ज़ीरो वन हो जाएगा और इधर हमारे पास ये जस्ट टी रह जाएगा, ठीक है। ये ज़ीरो माइनस टी, ठीक है, ये इसमें जब पुट करेंगे ज़ीरो तो वो सारी टर्म ज़ीरो होगी। इसमें जब यू की जगह पे ज़ीरो पुट किया तो इधर से टी बच गया, इसमें भी जब यू की जगह पे ज़ीरो पुट किया तो ये ई पावर ज़ीरो जो है वो वन हो गया और ये माइनस टी प्लस टू रह जाएगा। तो इसमें भी अगर आप देखें तो ये टी स्क्वायर से कैंसिल हो गई, ये सारी टर्म हमारी ज़ीरो हो गई, तो ये आ जाएगा ज़ीरो माइनस ये टी माइनस टू टी, इधर क्या आ जाएगा माइनस टी, तो ये माइनस इस माइनस से मल्टीप्लाई होके प्लस हो गया, ठीक है। तो plus t into e power minus t और इधर ये आ जाएगा two e power minus t और ये वाला माइनस भी इधर अंदर मल्टीप्लाई होके ये प्लस टी माइनस टू रह जाएगा, ठीक है। तो ये आपके पास फाइनली इसका इसी फॉर्म में आ जाएगा t into e power minus t plus two e power minus t plus t minus two. तो ये इसका जो बच गया ये हमारा इधर रिक्वायर्ड इसका आंसर आ गया, ठीक है। तो ये स्टूडेंट्स हमने इधर Convolution जो theorem है उसको अप्लाई करते हुए हमने इसका जो इसकी ये सेकंड एग्जांपल इसको देखा। तो उम्मीद है कि ये दोनों एग्जांपल्स आपको बड़े अच्छे तरीके से समझ आ गई होगी। लेकिन फिर भी अगर आपको किसी किस्म की कोई इश्यू हो इस क्वेश्चन में तो आप लोग काइंडली कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, ताकि मैं फिर आपको उसमें भी आपकी हेल्प कर सकूँ। Thank you so much.